हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Chetna's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं, आज महाशिवरात्रि के पर्व पर मैं आपके लिए एक मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी झंझट नहीं है और फटाफट बना के सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर इसको खा सकते हो आप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले मैंने ये नारियल का बुरादा लिया है। आप चाहो तो घर पे भी तैयार कर सकते हो, वरना मार्केट में आसानी से मिल जाता है, बिल्कुल फ्रेश और बहुत ही शुद्ध। और इसके लिए मैंने ये लिया है यहाँ पे आधी कटोरी चीनी। चीनी की मात्रा आप अपने हिसाब से कर सकते हो, आप पिसी हुई चीनी भी ले सकते हो इसके जगह। ये मैंने देसी घी लिया है लगभग दो छोटी चम्मच, इसके लिए काफ़ी है ये। और ये मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट में से मैंने यहाँ पे पिस्ता लिए हैं, आप चाहो तो और भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये कढ़ाई ली है, तो कढ़ाई के अंदर हम घी डाल देते हैं और घी को थोड़ा सा मेल्ट होने के बाद में हम इसके अंदर नारियल का बुरादा डाल देते हैं। तो ये देखिए, गैस का फ्लेम हम यहाँ पे कम ही रखेंगे, हाई नहीं रखेंगे। तो ये देखिए, हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन होने देना है इसको, ज़्यादा ब्राउन नहीं होने देना है, वरना जो हमारी जो नारियल की बर्फ़ी है वो जो इतनी ज़्यादा टेस्टी नहीं होगी। तो ये देखिए, हमने अच्छे से घी के अंदर मिला दिया है नारियल का बुरादा। अब हम चीनी डाल देंगे इसके साथ ही, ताकि चीनी है वो पिघल जाए। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी है तो आप बाद में भी डाल सकते हो, बट मैं यहाँ पे अभी डाल रही हूँ। और अभी मैं चीनी डालते ही इसके अंदर डाल दूँगी पानी, ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। तो पानी बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना हमें, ताकि ये हमारी जो बर्फ़ी है वो फटाफट बन जाए। अगर ज़्यादा पानी डाल दोगे तो बर्फ़ी फटाफट नहीं बनेगी, थोड़ा टाइम लगेगा। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो आप देख पा रहे होंगे हमारा जो मिक्सचर है वो बिल्कुल अच्छे से मिल चुका है, लेकिन हमें इसको ऐसे ही चलाते रहना है लगभग दो से तीन मिनट तक, तो ताकि जो चीनी है वो अच्छे से पक जाए, चीनी पिघल जाए अच्छे से और नारियल के बुरादे के साथ अच्छे से मिल जाए। तो ये देखिए, हमारा जो नारियल का बुरादा है उसका डो है वो थोड़ा सा गाढ़ा होने लग गया है। ये देखिए, हमें बस इसकी बर्फ़ी काटनी है। इसमें इस मिठाई को बनाने में ना तो ज़्यादा मेहनत लगती है, ना ही ज़्यादा सामग्री लगती है। आप इसे बड़ी आसानी से बना सकते हो। सिर्फ मात्र दो से तीन मिनट के अंदर ये मिठाई तैयार हो जाती है और टेस्टी बहुत ही ज़्यादा बनती है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट में से पिस्ता डाल दिए हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए, हमारा जो पेस्ट है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ऐसे ही मिलाते रहेंगे ताकि चीनी तो पिघल चुकी है और ड्राई फ्रूट भी हमें अच्छे से हमारे मिक्स हो चुके हैं। बस हमारा मिक्सचर है वो रेडी है। सबसे सिंपल मिठाई है ये, इससे सिंपल कोई भी मिठाई नहीं है। तो आप ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी को, सबको बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए, हमारा जो पेस्ट है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, गाढ़ा हो गया है, बर्फ़ी कटने की शेप में है ये अभी।
इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे हमें, क्योंकि कढ़ाई हमारी गर्म है, जिससे अगर हम छोड़ देंगे तो चिपक भी सकती है। बट मैंने यहाँ पे नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, इसकी चिपकेगी तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं इस मिक्सचर को थोड़ा सा पका लेती हूँ ऐसे करके। तो ये देखिए हमें हमारा मिक्सचर है उसका कलर है वो चेंज हो गया है और घी और चीनी के अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है इसके अंदर। और ये देखिए मिक्सचर है वो कितना अच्छा रेडी हुआ है, बहुत ही शानदार मिक्सचर बना है हमारा। इसकी बर्फ़ी बहुत ही लाजवाब बनती है, आप ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसी लगती है हमारी ये रेसिपी। तो मैं इसको अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए पूरा जो पेस्ट तैयार किया था हमने वो पूरा एक बर्तन के अंदर निकाल लिया है और उसको हम किसी चम्मच या पलटे की सहायता से हम इसको शेप दे देंगे, क्योंकि हम इन, हमें इनकी बर्फ़ी काटनी है तो हम बर्फ़ी की शेप दे देते हैं इसको। आप चाहो तो कोई भी आकार में इसको कट कर सकते हो। तो ये देखिए आसानी से ये कट हो गई और मैंने यहाँ पे इसको लगभग 10 मिनट तक रूम टेम्परेचर पर रख दिया है। 10 मिनट के बाद में हम इसको कट कर लेते हैं। बड़ी आसानी से कट हो जाती है। देखिए कितनी आसानी से कट हो रही है, बहुत कट करने में ही बहुत मज़ा आ रहा है। तो खाने में तो इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बर्फ़ी को कट कर लिया है। आप चाहो तो गोल भी कट कट कर सकते हो, छोटे बड़े पीसेस कुछ भी कर सकते हो, जितना आपको पसंद है उतना। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बर्फ़ी को अच्छे से कट कर लिया है। बहुत ही सुंदर भी है और बहुत ही खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो ये देखिए बड़ी आसानी से उतर जाती है, ये निकल जाती हैं। ये देखिए कितनी ज़ोरदार बनी है हमारी ये नारियल की बर्फ़ी। तो आप ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को और मुझे ज़रूर बताना कि कैसी बनी। और आज महाशिवरात्रि की आप सब सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप इसे बनाकर ज़रूर खाएं। तो ये देखिए हमारी ये नारियल की बर्फ़ी बहुत ही फटाफट तरीके से बन के रेडी हो चुकी है। मैंने यहाँ पे सभी बर्फ़ी को कट कर लिया है, रेडी कर लिया है। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ड्राई फ्रूट से बहुत अच्छा टेस्ट आता है मुंह के अंदर। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करना, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी आपको। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में एक बार फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।